आज का टॉपिक है हमारा Deccan plateau. Deccan plateau के हम इम्पोर्टेंट एमसीक्यू डिस्कस करेंगे। हमने इंडियन ज्योग्राफी के टॉपिक वाइज एमसीक्यू डिस्कस किए हैं और आज से आज हम करेंगे जो Deccan plateau है उसमें सदर्न प्लेट्यू आता है उसके एमसीक्यू डिस्कस। ठीक है, तो फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which of the following river flow in the southern plateau. यहाँ पे बात हो रही है रिवर की। पहले हमें Deccan plateau ये वाला होता है, ठीक है, नीचे वाला, ये मैप है इंडिया का, ऐसे ऐसे थोड़ा अजीब सा बन गया, ठीक है, ऐसे। तो ये जो नीचे वाला है ना, इसको बोलते हैं Deccan plateau, ठीक है, इस रीजन को बोलते हैं Deccan plateau. और जिसके तीनों साइड पानी होता है उसको हम क्या बोलते हैं, पेनिनसुला भी बोलते हैं। और प्लेट्यू, प्लेट्यू होते हैं पठार, जहाँ पे रॉक्स वगैरह होती हैं, जो रॉक से बनता है उसको बोलते हैं। तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। यहाँ पे अगर स्टेट देखा जाए, इस एरिया में स्टेट देखा जाए तो यहाँ से स्टार्ट होता है, ये ऊपर गुजरात है, फिर यहाँ पे नीचे महाराष्ट्र, साथ में गोवा, फिर कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, बीच में हैदराबाद, और यहाँ पे आता है उड़ीसा, ठीक है, यहाँ पे उड़ीसा, फिर इसके ऊपर वेस्ट बंगाल दूसरा आ गया, ठीक है। इस वाले रीजन को हम बोलते हैं Deccan plateau और इसी की हम बात करेंगे, इसी के एमसीक्यू डिस्कस कर रहे हैं। क्या क्वेश्चन है कि इस रीजन में कौन सी रिवर फ्लो करती है, ये पूछा हुआ है। तो कृष्णा, सतलुज, रावी, पद्मा, ठीक है, तो कौन सी फ्लो करती है? कृष्णा। हमने रिवर का टॉपिक भी डिस्कस किया है, ठीक है, कृष्णा। तो देखा जाए तो यहाँ पे कौन कौन सी है, वेस्टर्न घाट से, ये वाला वेस्टर्न घाट है, ये ईस्टर्न है। यहाँ से कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, जो तीन है ये मेजर रिवर है, ठीक है, तीन मेजर रिवर हैं। और कहाँ गिरती हैं, इस साइड है बे ऑफ बंगाल, ठीक है, बे ऑफ बंगाल में गिरती हैं, bay of Bengal. Bay of Bengal जो है वो वर्ल्ड का सबसे बड़ा बे है, ठीक है, वर्ल्ड का सबसे बड़ा बे कौन सा है, बे ऑफ बंगाल, ठीक है, बंगाल की खाड़ी, तो इसमें गिरती है ये रिवर, ठीक है। कौन कौन सी है सदर्न प्लेट्यू में? कृष्णा, गोदावरी, ठीक है, कावेरी, ठीक है। जो गोदावरी है उसको हम वृद्ध गंगा बोलते हैं। और साउथ इंडिया की या फिर सदर्न प्लेट्यू की सबसे बड़ी रिवर कौन सी है, वो है गोदावरी, ठीक है, वो कौन सी है, गोदावरी। सदर्न प्लेट्यू की सबसे बड़ी रिवर कौन सी है, गोदावरी। वो कहाँ गिरती है, वो ईस्ट फ्लोइंग रिवर है। तो यहाँ पे कौन सी है, कृष्णा, ठीक है, ऑप्शन ए इज करेक्ट. जो सतलुज है ये हिमालय रिवर है, ठीक है, ये हिमालय रिवर है सतलुज, ठीक है। ये कहाँ से निकलती है, तिब्बत से निकलती है और कहाँ पे गिरती है, ये आके यहाँ पे अरेबियन सी वाली साइड नीचे गिरती है, ठीक है। और उसके बाद रावी, रावी हिमाचल प्रदेश में, ये इंडस की ट्राइब्यूटरी है। पद्मा आपको पता है कि उसको गंगा को बांग्लादेश में हम क्या बोलते हैं? पद्मा बोलते हैं, ठीक है। तो option A is correct. Cotton is a mainly grow in the southern plateau, which type of soil is good to grow. ठीक है, आपको पता है जो कॉटन है वो ज़्यादातर कहाँ होता है? महाराष्ट्र में, है ना, सदर्न एरिया में होता है, साउथ वाले एरिया में होता है। अब बोल रहे हैं कि कौन सी मिट्टी इसके लिए बहुत अच्छी होती है, ये आप सभी को पता है कौन सी? ब्लैक सॉइल, ठीक है, ब्लैक सॉइल। ब्लैक सॉइल किसके लिए? कॉटन के लिए। ब्लैक सॉइल जो होती है वो लेस होती है किसमें? नाइट्रोजन फास्फोरस, ठीक है, नाइट्रोजन फास्फोरस, ठीक है, ये इसमें कम होती है, ठीक है, नाइट्रोजन फास्फोरस और ऑर्गेनिक मैटर इसमें कम। ऐसे पूछ सकते हैं इसमें लेस क्वांटिटी किसकी होती है, तो वो, अ, नाइट्रोजन फास्फोरस और ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है, नाइट्रोजन फास्फोरस और ऑर्गेनिक मैटर, इसको हम कॉटन सॉइल भी बोलते हैं और रिगुर भी बोलते हैं, रिगुर भी बोलते हैं, ठीक है, ऑप्शन बी इज करेक्ट. और जो ये एलुवियल सॉइल है ये कहाँ होती है? ये नदर्न प्लेन में होती है, ठीक है, नदर्न प्लेन जहाँ पे पानी शानी होता है ये यहाँ पे होती है। और सैंडी सॉइल जहाँ पे डेजर्ट होते हैं राजस्थान वाले एरिया में, ये यहाँ होती है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है कि साउथ सदर्न में सबसे ज़्यादा कौन सी मिट्टी होती है, कॉटन के लिए कौन सी मिट्टी होती है? ब्लैक सॉइल, ठीक है, ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब बोल रहे हैं कि सबसे ज़्यादा मिक्का कहाँ पाया जाता है, सबसे ज़्यादा मिक्का कहाँ पाया जाता है? ये तो हमें पता है कि जो डेक्कन रीजन है उसमें सबसे ज़्यादा मिनरल पाए जाते हैं, ठीक है, उसमें क्या होते हैं? सबसे ज़्यादा मिनरल पाए जाते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये पुराने टाइम से भी बनी है और इग्निशियस रॉक से बनी हुई है, ठीक है। तो अब बोल रहे हैं मिक्का कौन से रीजन में पाया जाता है? मिक्का जो है वो छोटा नागपुर प्लेट्यू, ठीक है, छोटा नागपुर प्लेट्यू में क्या पाया जाता है? मिक्का पाया जाता है, छोटा नागपुर प्लेट्यू में मिक्का। और गोल्ड डायमंड वगैरह वो गोलकंडा, ठीक है, गोलकंडा रीजन में, गोलकंडा रीजन में। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट. अब बोल रहे हैं कि इसमें से कौन सी रिवर है जो सदर्न प्लेट्यू में नहीं आती है, ठीक है, सदर्न प्लेट्यू में नहीं फ्लो करती है। इनमें से कौन सी रिवर है जो सदर्न प्लेट्यू में फ्लो नहीं करती है? कृष्णा करती है, ये हमने पढ़ा अभी। गोदावरी भी करती है, ठीक है, सबसे बड़ी रिवर डेक्कन प्लेट्यू की कौन सी है? गोदावरी, ठीक है, सबसे बड़ी कौन सी है? गोदावरी। ऐसे इंडिया की सबसे बड़ी कौन सी है? गंगा, ठीक है। तो वृद्ध गंगा किसको बोलते हैं? गोदावरी को बोलते हैं। और महानदी, महानदी भी बहती है, महानदी उड़ीसा से निकलती है। उड़ीसा में सबसे बड़ा जो हीराकुंड डैम है वो कौन बनाती है? महानदी बनाती है। लेकिन जो तापी है, तापी सेंट्रल इंडिया की रिवर है, ठीक है, सेंट्रल इंडिया की रिवर है और ये वेस्ट फ्लोइंग, ठीक है, ये वेस्ट फ्लो करती है। वेस्ट कहाँ? अरेबियन सी, यहाँ पे अरेबियन सी है और यहाँ पे बे ऑफ बंगाल है, तो यहाँ पे वह, अ, कौन फ्लो करती है? तापी। और रिफ्ट वैली में भी तापी फ्लो करती है, ठीक है। और ये कहाँ की है? सेंट्रल इंडिया, ठीक है, सेंट्रल इंडिया में फ्लो करती है। Option D is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन है dash and dash are the major centre of textile in India. ठीक है, टेक्सटाइल सबसे ज़्यादा कहाँ होते हैं ये बोला हुआ है। मेजर सेंटर कहाँ है कपड़ों का, कपड़ों का मेजर सेंटर कहाँ है ये आपको पता है, मुंबई और अहमदाबाद। ठीक है, मुंबई और अहमदाबाद, मुंबई और अहमदाबाद, अहमदाबाद कहाँ, Gujarat. Option B is correct. Next है कि give her some of the different type of plants. ठीक है, different types of the plant found in India. ठीक है, different different types of plant found in India, लेकिन इनमें से कौन सा सदर्न प्लेट्यू में, ठीक है, सदर्न रीजन में यहाँ पे कौन से पाए जाते हैं ये पूछा है। सदर्न में कौन से पाए जाते हैं, तो sal, sandalwood, cactus, pine, deodar. Pine and deodar ये आपको पता है नदर रीजन में जहाँ पे माउंटेन होते हैं वहाँ पे कौन होते हैं, पाइन और देवदार। पाइन और देवदार कहाँ, नदर रीजन में होते हैं। ठीक है, और वेस्टर्न रीजन में कैक्टस, जहाँ पे डेजर्ट, ठीक है, राजस्थान वाली साइड क्या हो गए, कैक्टस। सैल एंड सैंडलवुड, ठीक है, सैल एंड सैंडलवुड ये कहाँ पाए जाते हैं, सदर्न प्लेट्यू में। कौन से, sal and sandalwood. Option A is correct. अब use of following information, answer the next question, some fact about southern plateau. ठीक है, सदर्न प्लेट्यू के हमने कुछ आंसर देने हैं, लेकिन जो इनकरेक्ट हैं, क्या देने हैं, इनकरेक्ट, जो गलत हैं वो बताने हैं। अब बोल रहा है कि इसमें आयरन मिक्का होता है, हाँ वो हमें पता है कि जो सदर्न प्लेट्यू, Deccan plateau, वहाँ पे आयरन मिक्का होता है, ये ठीक है। ब्लैक सॉइल कॉटन के लिए अच्छी है, ये भी अभी पढ़ा हमने, ब्लैक सॉइल कॉटन के लिए अच्छी है। अब ये बोल रहे हैं कि नर्म, chief river Narmada and Tapi, ये नहीं है, ठीक है, ये नहीं है, ठीक है, ये नहीं है, ये सेंट्रल इंडिया की मोस्टली है और ये अरेबियन सी में बहती हैं, तो हमारा जो थर्ड वाला है वो करेक्ट आ जाएगा। ठीक है, ऑप्शन सी इज करेक्ट. अब बोल रहे हैं which river divide the southern plateau into central highland and Deccan plateau. ठीक है, ये सदर्न प्लेट्यू है, Deccan plateau को अलग करती है और सेंट्रल हाईलैंड को अलग करती है। ठीक है, ये डेक्कन आ गया और ये सेंट्रल हाईलैंड, इनको कौन सी रिवर अलग करती है ये पूछा हुआ है, इनको कौन सी रिवर अलग करती है, ये करती है नर्मदा। ठीक है, ये कौन करती है, नर्मदा। किसको, सेंट्रल हाईलैंड और Deccan plateau को अलग करने वाली रिवर है नर्मदा। अगर रेंज पूछे तो विंध्या रेंज। ठीक है, रेंज में विंध्या रेंज आएगी, सेंट्रल हाईलैंड और Deccan plateau को अलग करने वाली, सेंट्रल हाईलैंड और Deccan plateau को अलग करने वाली रिवर नर्मदा है, और रेंज कौन सी है, विंध्या रेंज। ठीक है, रेंज कौन सी है, विंध्या रेंज। जो नर्मदा रिवर है वो मध्य प्रदेश से निकलती है। मध्य प्रदेश कहाँ से निकलती है, मध्य प्रदेश अमरकंटक से निकलती है। ठीक है, अमरकंटक से निकलती है और उसके बाद ये, अ, वेस्ट फ्लोइंग रिवर है। ठीक है, ऐसे पूछ सकते हैं वेस्ट फ्लोइंग है ईस्ट फ्लोइंग, तो ये वेस्ट फ्लोइंग अरेबियन सी में जाके गिर जाती है। ठीक है, अरेबियन सी में जाके गिर जाती है और रिफ्ट वैली में भी। Option A is correct.
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following statement correct. ठीक है, करेक्ट बतानी है हमने, हमने मालवा और छोटा नागपुर प्लेट्यू का डिफरेंस बताना है। कौन सा? मालवा और छोटा नागपुर। ठीक है, मालवा और छोटा नागपुर। मालवा देखा जाए तो सेंट्रल एशिया में क्या आता है, सॉरी सेंट्रल इंडिया में मध्य प्रदेश है, तो मालवा मध्य प्रदेश। ठीक है, ऐसे पूछ सकते हैं मा-, मालवा कहाँ आता है? मध्य प्रदेश में। मालवा कहाँ आता है? मध्य प्रदेश में। मालवा कहाँ आता है? मध्य प्रदेश में। ठीक है, ये कैसे बना था? वॉल्केनो के ओरिजिन से। ठीक है, वॉल्केनो के ओरिजिन से क्या बना था? मालवा प्लेट्यू। ठीक है, मालवा प्लेट्यू कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। और इसके ऊपर कौन सी सॉइल है? ब्लैक सॉइल है। ठीक है, ब्लैक सॉइल है। और उसके बाद जो मालवा प्लेट्यू है वो विंध्या रेंज, ठीक है, विंध्या रेंज और अरावली। अरावली कौन सी है? सबसे ओल्डेस्ट। ठीक है, सबसे ओल्डेस्ट रेंज अरावली है, ये दिल्ली से लेके राजस्थान। ठीक है, दिल्ली से लेके राजस्थान। विंध्या और अरावली, विंध्या और अरावली को डिफ्रेंशिएट करने वाला, अलग करने वाला कौन सा प्लेट्यू है? मालवा प्लेट्यू। ठीक है, अरावली और विंध्या, अरावली और विंध्या को अलग करने वाला कौन सा है? मालवा। और विंध्या किसको अलग करता है? विंध्या, विंध्या छोटा नागपुर और डेक्कन को। छोटा नागपुर और डेक्कन को कौन अलग करता है? छोटा नागपुर और डेक्कन को कौन करता है? ये विंध्या करता है। ठीक है, मालवा किसको करता है? विंध्या और अरावली को। और विंध्या किसको करता है? यहाँ पे छोटा नागपुर है और इसके नीचे आता है हमारा Deccan plateau. ठीक है, डेक्कन और छोटा, डेक्कन और छोटा प्लेट्यू को, छोटा नागपुर प्लेट्यू को अलग करने वाला विंध्या है, और विंध्या और अरावली को, विंध्या और अरावली को अलग करने वाला मालवा प्लेट्यू है। मालवा प्लेट्यू का ओरिजिन जो हुआ है वो किससे हुआ है? वोल्केनो से हुआ है। ठीक है, वोल्केनो से हुआ है। और जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है वहाँ पे बहुत से मिनरल पाए जाते हैं, वो छत्तीसगढ़ एरिया वाली साइड आता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है ऑप्शन बी इज करेक्ट. अब बोल रहे हैं कि why a very large thickness of a sedimentary rock is found in fold mountain. ठीक है, जो फोल्ड माउंटेन होते हैं, फोल्ड माउंटेन होते हैं वहाँ पे सेडिमेंट्री रॉक, अ, सबसे ज़्यादा लार्ज थिकनेस कैसे बनाती है, क्यों बनाती है। ठीक है, तो ऐसे भी पूछ सकते हैं फोल्ड माउंटेन में कौन सी रॉक है? सेडिमेंट्री रॉक है। ठीक, सेडिमेंट्री रॉक में ही फासिल फ्यूल प्रेजेंट होते हैं, सेडिमेंट्री रॉक में ही फासिल फ्यूल प्रेजेंट होते हैं, सेडिमेंट से ही सेडिमेंट्री रॉक बनती है। फोल्ड माउंटेन किसकी एग्जाम्पल है? जैसे माउंटेन हिमालय हो गए हमारे, ठीक है, एंडीज हो गए, रॉकी हो गए, ये सारे ही फोल्ड माउंटेन के एग्जाम्पल है। तो ये कैसे होते हैं? Sediment have been deposit in valley of a million year ago. ठीक है, जो सेडिमेंट इकट्ठा होता रहता है, इकट्ठा होता रहता है, जो प्लेटें टकराती हैं फिर एक दूसरे के ऊपर ये, उम, जो सेडिमेंट होता है वो इकट्ठा होता रहता है, उससे क्या बनते हैं? बड़े से फोल्ड बन जाते हैं। ऐसे फोल्ड बन जाएंगे तो उस फोल्ड से क्या होता है, जैसे यहाँ पे सेडिमेंट है, यहाँ से प्लेट टकराई, यहाँ से टकराई, तो ये निचोड़ हो गया, ऊपर चला गया, ठीक है, ये फोल्ड बन जाते हैं, तो इससे क्या होती है? वेरी थिकनेस हो जाती है। तो ऑप्शन डी इज करेक्ट.
नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा हुआ है कि एग्जाम्पल बताओ यंग फोल्ड माउंटेन की, ठीक है, यंग जो अभी बने हैं, यंग फोल्ड माउंटेन की एग्जाम्पल, यंग फोल्ड माउंटेन। तो यहाँ पे जो हिमालय और अल्प है यूरोप का, ऐसे ही पूछ सकते हैं अल्प माउंटेन कहाँ आता है, यूरोप में, अल्प माउंटेन यूरोप में आता है और यंग फोल्ड माउंटेन है, ठीक है। ये दोनों ही क्या है, हिमालय भी यंग फोल्ड माउंटेन है, अल्प भी क्या है, यंग फोल्ड माउंटेन है, हिमालय और अल्प, ठीक है। जहाँ पे वन टू होगा वो करेक्ट ऑप्शन है, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो जाता है। और जो अपलांचिस है वो नॉर्थ अमेरिका का, अपलांचिस नॉर्थ अमेरिका का, उरल रशिया का, ठीक है। रशिया और यूरोप को अलग करने वाला, डिवाइड करने वाला माउंटेन कौन सा है, यूरेल माउंटेन। ये दोनों ही जो माउंटेन है ये राउंड है, ठीक है, राउंड और एलिवेशन है इसमें हाई, ठीक है, राउंड और एलिवेशन है। और उसके बाद जो अरावली है ये ओल्डेस्ट है, ठीक है, ओल्डेस्ट, वर्ल्ड का ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन। अगर पूछे वर्ल्ड का, वर्ल्ड का, इंडिया का नहीं, वर्ल्ड का, वर्ल्ड का ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन कौन सा है, तो ये अरावली है, ठीक है। ये कौन सा है, अरावली है। ये कहाँ आता है, दिल्ली से राजस्थान, ठीक है। और इसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है, इसकी हाईएस्ट पीक है गुरु शिखर, ठीक है। अरावली की हाईएस्ट पीक कौन सी है, गुरु शिखर। अरावली की हाईएस्ट पीक कौन सी है, गुरु शिखर। अरावली की हाईएस्ट पीक गुरु शिखर, वर्ल्ड का ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन, ठीक है, फोल्ड, यंग नहीं, ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन, ठीक है, फोल्ड माउंटेन में आता है। ऐसे ब्लॉक माउंटेन, फोल्ड माउंटेन है, लेकिन जो अरावली है वो ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन है, ठीक है, ओल्डेस्ट फोल्ड माउंटेन वर्ल्ड का, ठीक है। इसकी हाईएस्ट पीक कौन सी है, गुरु शिखर। ऐसे भी पूछ सकते हैं अपलांचिस कहाँ पे, कौन से कॉन्टिनेंट में आता है, अपलांचिस कौन से कॉन्टिनेंट में आता है, नॉर्थ अमेरिका, नॉर्थ अमेरिका, ठीक है, नॉर्थ अमेरिका में आता है। और रशिया, ठीक है, रशिया दोनों में आता है, एशिया में भी और यूरोप में भी आता है, ठीक है। यूरोप और एशिया, यूरोप और एशिया कॉन्टिनेंट को अलग करने वाला माउंटेन कौन सा है, यूरेल माउंटेन, ठीक है। एशिया और यूरोप कॉन्टिनेंट को अलग करने वाला माउंटेन कौन सा है, उसकी बाउंड्री को डिफ्रेंशिएट करने वाला कौन सा माउंटेन है, यूरेल माउंटेन। और ये कौन सी कैटेगरी में है, ये राउंड, ठीक है, राउंड और हाई एलिवेशन, ठीक है। अपलांचिस भी इसी कैटेगरी में है। और जो हमारी हिमालय है और अल्प्स है, ठीक है, हिमालय है, हिमालय कहाँ आता है, एशिया कॉन्टिनेंट में, अल्प्स कहाँ आता है, यूरोप कॉन्टिनेंट में। हिमालय अल्प्स में और हिमालय एशिया में, अल्प्स यूरोप में आता है। ये दोनों ही यंग फोल्ड माउंटेन है, ठीक है, यंग फोल्ड माउंटेन है, ये दोनों ही क्या है, यंग फोल्ड माउंटेन, ठीक है। अरावली फोल्ड माउंटेन है, ये दोनों यंग फोल्ड माउंटेन। हिमालय की हाईएस्ट पीक आपको पता है माउंट एवरेस्ट है, वर्ल्ड की हाईएस्ट पीक, वर्ल्ड की हाईएस्ट पीक है जो हिमालय में आती है माउंट एवरेस्ट। ये कहाँ पे है, नेपाल में है, ठीक है। तो ऑप्शन हमारा सी इज करेक्ट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है tectonic plateau are formed due to earth movement that cause upliftment ठीक है tectonic plateau tectonic plateau earth की मूवमेंट से, ठीक है, अर्थ की मूवमेंट से कौन से टेक्टोनिक प्लेट्यू बने हैं? तो Meseta, central Elvira, Harz of January या जर्मनी या बोल्विया प्लेट्यू, ठीक है, या फिर Bolivia plateau between the two range of Andes. तो ये कौन सा है? बोल्विया प्लेट्यू। टेक्टोनिक प्लेट्यू कौन सा है? टेक्टोनिक प्लेट्यू कौन सा है? बोल्विया प्लेट्यू जो एंडीज में आता है। एंडीज कहाँ है? एंडीज कहाँ है? यूरोप में है। तो ये कैसे बनते हैं? अर्थ की मूवमेंट से, ठीक है, अर्थ की मूवमेंट से। किससे बनते हैं? अर्थ की मूवमेंट से। अब बोल रहे हैं कि largest physiographic division of India, largest physiographic division किसकी है इंडिया की? ये है पेनिनसुला प्लेट्यू की, ठीक है, पेनिनसुला प्लेट्यू की। नदर्न माउंटेन हिमालय की कम है, ये आते हैं हिमालय, ग्रेट प्लेन यहाँ पे आ गए, उसके नीचे आ गया पेनिनसुला प्लेट्यू, यहाँ पे आइलैंड आते हैं। आइलैंड कौन कौन से हैं? बे ऑफ बंगाल वाली साइड है अंडमान निकोबार, और यहाँ पे लक्षद्वीप आइलैंड है, ठीक है। तो सबसे बड़ा कौन सा है? ये वाला Deccan प्लेट्यू, ठीक है, पेनिनसुला प्लेट्यू। इसके नॉर्थ वेस्ट में कौन आता है? Deccan प्लेट्यू के नॉर्थ वेस्ट में अरावली हिल आ गई, नॉर्थ में मैकाल आ गया, नॉर्थ में बैकाल आ गया, और यहाँ पे वेस्ट में वेस्टर्न घाट और ईस्ट में ईस्टर्न घाट, ठीक है। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट। अब बोल रहे हैं कि which river bound Bundelkhand upland in the north, ठीक है, जो बुदे बुंदेलखंड अपलैंड है, बुंदेलखंड अपलैंड है, उसके नॉर्थ वाली साइड कौन सी रिवर होती है? जो बुंदेलखंड है वो किसको डिवाइड करता है? मतलब उसके भी यूपी उसके नॉर्थ में आता है और मध्य प्रदेश उसके साउथ में आता है। यूपी उसके नॉर्थ में आता है और मध्य प्रदेश उसके साउथ में आता है, ठीक है, यूपी नॉर्थ में और मध्य प्रदेश साउथ में आता है। तो यूपी में कौन सी रिवर होगी? गंगा, ठीक है, गंगा। तो कौन सी आ गई? गंगा। ऑप्शन ए इज़ जो मेघालय मिकिर अपलैंड है, मेघालय मिकिर, ठीक है, यहाँ पे आता है नॉर्थ ईस्ट में मेघालय, ठीक है, यहाँ पे इसके ईस्ट साइड में कौन सी रिवर है? तो ये ट्राइब्यूटरी है किसकी? ट्राइब्यूटरी है ब्रह्मपुत्रा की, ठीक है, ब्रह्मपुत्रा की ट्राइब्यूटरी है, वो आती है दिकू, ठीक है, Dikhu. Option B is correct. अब बोल रहे हैं कि जो शिलोंग पीक है, ठीक है, मेघालय की कैपिटल है शिलोंग, तो शिलोंग पीक कहाँ सिचुएटेड है? मेघालय में। सबसे बड़ी मेघालय की पीक कौन सी है? शिलोंग पीक। सबसे बड़ी मेघालय की पीक कौन सी है? शिलोंग पीक। और सबसे और उसकी कैपिटल भी क्या है? मेघालय। अभी रिसेंट अरुणाचल प्रदेश में एक एयरपोर्ट बना है डोनी पोनी, ठीक है, डोनी पोनी एयरपोर्ट बना है, ठीक है, तो option D is correct. Which basin is called Chhattisgarh plain, ठीक है, छत्तीसगढ़ प्लेन किसको बोलते हैं? Which basin is called is also called Chhattisgarh plain, ठीक है, छत्तीसगढ़ प्लेन कौन सी बेसिन होगी इसमें? तो ये आप खुद टिक लगाओ, आपको पता ही है कि छत्तीसगढ़ से कौन सी निकल रही है, मध्य प्रदेश से कौन सी निकल रही है, वेस्टर्न घाट से कौन निकल रही है यहाँ पे।
अब बोल रहे हैं कि which one of the following form real watershed of peninsula ठीक है real watershed of peninsula peninsula यहाँ पे भी ध्यान से देखना है कि किसकी बात कर रहे हैं, पेनिनसुला की, और क्या रियल वाटरशेड, ठीक है, रियल वाटरशेड। तो अनाईमुंडी, पुष्पागिरी, परुमल पीक या वेस्टर्न घाट। तो वेस्टर्न घाट यहाँ पे आता है, इसकी हाईएस्ट पीक क्या है, अनाईमुंडी, ठीक है, अनाईमुंडी। तो हम किसको बोलते हैं, वेस्टर्न घाट। वेस्टर्न घाट जो है वो हॉट स्पॉट में भी आते हैं, ठीक है, हॉट स्पॉट में भी आते हैं। टेन हॉट स्पॉट है, उसमें से एक हमारा वेस्टर्न घाट है, तो इसको रियल वाटरशेड ऑफ इंडिया बोलते हैं। Option D is correct. India नहीं, पेनिनसुला। अब बोल रहे हैं कि जो ईस्टर्न घाट है form the eastern boundary which region, ठीक है, जो ईस्टर्न घाट है वो किससे कैसे कौन से रीजन के साथ ईस्टर्न बाउंड्री बनाता है, यहाँ पे है तो यहाँ पे बीच में आता है हमारा Deccan प्लेट्यू, ठीक है, Deccan प्लेट्यू। ईस्टर्न घाट की हाईएस्ट पॉइंट कौन सी है, हाईएस्ट पीक कौन सी है, जिंदगिरी भी बोलते हैं और महेंद्रगिरी भी बोलते हैं, ठीक है, जिंदगिरी नहीं हो तो महेंद्रगिरी लगा के आना। Option C is correct. अब बोल रहे हैं कि जो पेनिनसुला माउंटेन है इंडिया के, ठीक है, जो पेनिनसुला माउंटेन है इंडिया के वो कौन से टाइम पीरियड में बने थे, वो कौन से टाइम पीरियड में बने थे, वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। जो पेनिनसुला के माउंटेन हैं वो कौन से टाइम पीरियड में बने, इयोजोइक, पैलोजोइक, मिसोजोइक या सीनोजोइक, ये बने थे इयोजोइक, ठीक है, इयोजोइक। जो पेनिनसुला है, पेनिनसुला माउंटेन है इंडिया के, वो बने थे इयोजोइक में। ऑप्शन ए is correct. जो बेसाल्टिक ला, लावा रॉक है इंडियन Deccan प्लेट्यू में, ठीक है, इंडियन डेक जो डेक्कन एरिया है वो सबसे ज़्यादा किससे बना हुआ है, लावा से, ठीक है। लावा कौन सी रॉक में होती है, इग्निशियस रॉक में, ठीक है। लावा कौन सी रॉक में होती है, इग्निशियस, ठीक है। जब वाल्केनो फटते हैं तो जो अंदर रह जाता है, जो अंदर रह जाता है उसको मैग्मा बोलते हैं, और जो बाहर आता है निकल के, जो बाहर आता है निकल के उसको लावा, तो वो लावा इकट्ठा होता गया, होता गया, होता गया, उससे बन के Deccan प्लेट्यू। तो इसमें कौन सी रॉक होती है, इसमें होती है इग्निशियस रॉक, ठीक है। ऐसे ही पूछ सकते हैं Deccan प्लेट्यू कौन सी रॉक से बना है, इग्निशियस रॉक, ठीक है, इग्निशियस रॉक। इग्निशियस रॉक में क्या होता है, लावा। लावा कहाँ से प्रोड्यूस होता है, वॉल्केनो से प्रोड्यूस होता है, ठीक है। लेकिन वो कब, कब फॉर्म्ड हुए थे, कौन से पीरियड में फॉर्म्ड हुए थे, ये पूछा हुआ उन्होंने। तो ये क्रेटिशियस पीरियड, ठीक है, कौन से, Cretaceous period, option A is correct. जो दंदाकर्निया लाई इन, ठीक है, कौन कौन सी स्टेट में आती है दंदाकर्निया जगह, दंदाकर्निया कौन सी स्टेट, कौन सी एरिया में आती है, कौन सी एरिया में लाई करती है, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा, ठीक है, ऑप्शन बी is correct. कौन सा प्लेट्यू है जो अरावली और विंध्या रेंज के बीच में आता है, कौन सा प्लेट्यू है जो अरावली और विंध्या रेंज के बीच में आता है, वो मालवा प्लेट्यू है, ठीक है, वो कौन सा है, मालवा प्लेट्यू, ठीक है। विंध्या रेंज कौन से प्लेट्यू के बीच में आती है, ये छोटा नागपुर और डेक्कन, छोटा नागपुर और डेक्कन के बीच में कौन आता है, विंध्या रेंज, ठीक है। ये थे कुछ Deccan प्लेट्यू, सदर्न प्लेट्यू के एमसीक्यू। Thank you.